What is zeroth law of thermodynamics? शायद नाम सुना हो आपने Zeroth Law of Thermodynamics का, सुना है किसी ने? क्या है वो?
Zero
कहने लगे वो जो सर वन माइनस वन है, Zeroth Law of Thermodynamics. बहुत ही सुंदर बात है, है ना, बहुत ही सहज बात। ए बी का भाई है, ए बी का भाई है और बी सी का भाई है, लेकिन सी ए का भाई नहीं है।
बी का भाई। ए का भाई। सी का भाई। ये क्या बात?
ये क्या बात है?
ए बी का भाई है, बी सी का भाई है, सी भी ए का भाई है,
हाँ, बी सी का भाई है, सी लेकिन ए का भाई नहीं है, वगैरह हम नहीं है।
नहीं है।
हमने कहा तो तुम कौन हो? उसने कहा मैं बहन हूं। आप समझ रहे हैं ना, बातें इतनी सहज होती नहीं जितनी लगती हैं, है ना। कई बार लगता है कि अरे ऐसे ये कौन सी, ये क्या है, ये तो बहुत नॉर्मल बात है, लेकिन आपको पता है कि आपको पूरी इंफॉर्मेशन होगी तब आप ये बात बोल सकते हो, है ना। तो अभी जैसे किसी ने Zeroth Law of Thermodynamics में क्या बात आएगी, Zeroth Law of Thermodynamics में कहा गया कि अगर एक ऑब्जेक्ट है ए, एक दूसरा ऑब्जेक्ट है बी और एक तीसरा ऑब्जेक्ट कौन है सी। उसमें कहा गया कि अगर A and B are in thermal equilibrium, तो हमने कहा what is thermal equilibrium?
इसमें थर्मल प्रॉपर्टी सेम।
नहीं नहीं, थर्मल इक्विलिब्रियम में है ए और बी, दो ऑब्जेक्ट है and they are in thermal equilibrium.
Same है, टेम्परेचर सेम है।
जी अरे यार ये देखो, ये बहुत बड़ी बात है जो कि थी ही नहीं, है ना, थी नहीं। टेम्परेचर से परिचय तो होना चाहिए शब्द से, वो तो था ही नहीं।
Yes sir.
तो थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब the state at which net exchange of energies between A and B is zero. Net exchange, अरे सेम टेम्परेचर उसी को बोलते हैं आप। टेम्परेचर का जो कॉन्सेप्ट है वो आया ही यहीं से, टेम्परेचर स्केल का जो कॉन्सेप्ट आया वो यहीं से आया। कैसे आया अभी बात करेंगे। If A and B are in thermal equilibrium and B and C are in thermal equilibrium, ये कहा जा रहा है कि अगर ए और बी थर्मल इक्विलिब्रियम में है और बी और सी भी थर्मल इक्विलिब्रियम, टेम्परेचर की बात तो आ गई, लेकिन बात बड़ी बात है कि ए और B are in thermal equilibrium, B and C are in thermal equilibrium, then A and C must be in thermal equilibrium. मैंने भी आपको एग्जांपल दिया था कि ये बातें बोलना इतना आसान नहीं है कि अगर ए बी का भाई और बी का बी सी का भाई है तो सी ए का भाई पक्का होगा, पक्का पक्का नहीं होगा भाई साहब, है ना। आपको पता है कि भाई साहब थोड़ा ध्यान से सुनोगे तब समझ में आएगा, खतरा है, है ना। तो अभी यहां पर लेकिन क्या कहा जा रहा कि A and C must be in thermal equilibrium, ठीक है।
ठीक है, ठीक।
Yes sir.
तो अब इससे हमारा, इससे हमें मिला क्या? इससे हमने बनाए थर्मोडायनेमिक स्केल। आपने कभी टेम्परेचर नापने के बारे में सोचा है?
अब आए हाँ सर।
नापा है? किससे नापा था आपने?
थर्मामीटर सर।
थर्मामीटर में आपने क्या देखा था? मर्क्यूरी का लेवल देखा था।
हाँ
तो टेम्परेचर किसका नापा आपने?
सर अपने नाप दिया।
तुम्हारा कैसे नापोगे जब मर्क्यूरी का लेवल तो मर्क्यूरी के टेम्परेचर से डिसाइड होगा ना।
नहीं, हमने डिफाइन कर दिया।
तुमने कैसे डिफाइन कर दिया? मर्क्यूरी अपने टेम्परेचर के हिसाब से ऊपर या नीचे जाएगी। तो whatever you are measuring is temperature of mercury.
Yes sir.
तो तुम्हारा टेम्परेचर कैसे हुआ वो?
अपनी
हीट फीट से क्या हो रहा भैया? हीट किसी की भी लो यार, टेम्परेचर तो मर्क्यूरी का हुआ ना।
सर ये हमने पहले से डिफाइन कर दिया कितना राइज होने पे कितना टेम्परेचर हुआ पहले से।
फिर अरे वो तो वो टेम्परेचर मर्क्यूरी का हुआ ना, मैं ये कह रहा हूं यार, नहीं समझ रहे मेरी बात। अच्छा मर्क्यूरी ने किस, मर्क्यूरी जो थी वो आपके टेम्परेचर को कैसे नाप रही भाई?
सर हीट ले
हीट फीट से। फिर भाई मर्क्यूरी का टेम्परेचर क्या आपके टेम्परेचर के बराबर है?
नहीं। नहीं
तो फिर नापा कैसे उसने? तो फिर तुम उसे अपना टेम्परेचर कैसे बोल रहे हो?
सर, जब वो थर्मामीटर हमारे कांटेक्ट में आया
आ गया, लगा लिए, ये लग गया, आगे बोलो।
लगा दिया थर्मामीटर का टेम्परेचर
अरे जब नाप रहे हो यहां पर आ गया और सेट, अब बोलो
सर
कर गई, नोटिस किया,
जो चेंज आया एक्सटेंड में
जाओ, चेंज में नहीं आया, जहां पर जाके वो रुका आपने वो टेम्परेचर,
नहीं, नॉर्मल सराउंडिंग में कितना था।
अरे उसको छोड़ दो यार, उसको कहीं से भी निकाल लिया, उसको लगा लो थोड़ी देर, आ जाएगा इक्विलिब्रियम।
यस सर।
अभी क्या बता रहा?
सीधी स्थिति बता रहे हैं।
अभी टेम्परेचर किसका बता रहा? <laughs> ऑब्वियस बात है। लेकिन आपने कहा कि देखो तीन चीजें हैं, देखो आप, एक है वो कांच का बर्तन जिसमें मर्क्यूरी है और एक मर्क्यूरी खुद है। आपने थर्मल इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश किया between your body and glass, फिर थर्मल इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हुआ बिटवीन ग्लास एंड मर्क्यूरी। तो आपने कहा कि देखो भाई अगर ये my body and glass in thermal equilibrium, glass and mercury are in thermal equilibrium, then mercury and my body must be in thermal equilibrium. समझ गए? आपने टेम्परेचर तो मर्क्यूरी का मेजर किया था ना, लेकिन फिर उसे आपने अपना क्यों बोला?
यस सर।
क्योंकि आपने कहा Zeroth Law of Thermodynamics. यार बहुत सिंपल सी बात है, क्लियर रहेगी बात।
यस सर। हाँ सर।
तीन चीजें दिखी थी आपको उसमें, कांच ना होगा तो ऐसे मर्क्यूरी हाथ में लेके थोड़ी लगा ले, लेकिन नाप ले।
हाँ ठीक है।
अरे कांच तो कंटेनर तो चाहिए ना, ठीक है।
हाँ सर।
तो आप ऐसे टेम्परेचर मेजर कर रहे हो और वहां पर आपको यूज किसका पड़ रहा है? आप कह रहे हो बहुत नॉर्मल है जी बेटा, हाँ हाँ हाँ, ए बी सी।
सी।
तो आपने क्या कहा? मैं खुद, और कौन?
गिलास।
हाँ, मैंने किसको टच किया? गिलास को। गिलास ने किसको टच किया? मर्क्यूरी को। टेम्परेचर किसका मेजर किया गया? मर्क्यूरी का। बताया किसका गया?
मेरा।
सिंपल है। तो अभी तक टेम्परेचर नापते आ रहे थे, पता ही नहीं था किसका टेम्परेचर नाप रहे हो।
Yes sir.
मरकरी बैठी मुस्कुरा रही थी कि अरे टेम्परेचर तो मेरा है, तुम तो अपना बता रहे हो, है ना। होता किसी और का है, नापता कोई और है। हाँ चलो ठीक है, आगे बढ़ेंगे, है ना। तो अभी ये Zeroth Law of Thermodynamics से क्लियर हो गया बात।